आ, तो भाई आज है अपने विनिंग चैलेंज का तेईसवां दिन, और भाई मैं आप सबको बतला दूं कि कल टी ट्वेंटी ब्लास्ट कंप्लीट होने के बाद रात में मैं था बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड। क्यों बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल बात ऐसी है कि मेरा जो भाई आज नॉर्थहैम्पटनशायर और समरसेट के बीच टी ट्वेंटी ब्लास्ट का जो क्वार्टर फाइनल मैच नंबर तीन, अगर इसी मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो मेरी एक बात ध्यान रखना, अगर आपने अपनी फैंटेसी टीम में बोपारा को लिया या टाइम रहते आपने अपनी फैंटेसी टीम से बोपारा को बाहर नहीं किया तो भाई आज इस मैच में पक्का से हारोगे। कैसे क्यों, वीडियो देखते जाओ, सब आपको बतलाऊंगा, ठीक है। फिलहाल इतनी बात जान लो कि आज इस वीडियो के अंदर आपको टी ट्वेंटी ब्लास्ट का जो क्वार्टर फाइनल मैच नंबर तीन है नॉर्थहैम्पटनशायर और समरसेट के बीच, इसी मैच की प्रेडिक्शन मिलने वाली है। आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा भाई इस वाले मैच में कौन से बल्लेबाज रन मारेंगे, कौन से गेंदबाज विकेट निकालने वाले हैं। और मैं आपको इस वीडियो के अंदर ऐसे कम से कम दो प्लेयरों के नाम बता के जा रहा हूं जिनको 10% से कम लोग फैंटेसी टीम में लेके चल रहे हैं, लेकिन इस मैच में अपनी दमदार परफॉर्मेंस आप सबको चौंका सकते हैं। बस ध्यान रखना, वीडियो ध्यान से पूरा देखना, स्किप मत करना, उड़ा उड़ा के मत देख लेना, ठीक है। तो एक बात और आप जानते हो कि मैं रोजाना आपको अपना फैंटेसी रिपोर्ट कार्ड शेयर करता हूं, तो बाईसवें दिन का रिपोर्ट कार्ड आपके सामने है। अभी मैंने कहा था वीडियो के स्टार्ट में भाई कल टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मैच कंप्लीट होने के बाद मैं बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड था। क्यों था? क्योंकि भाई मेहनत करी, अच्छी टीम बनाई, लेकिन विनिंग वाली लाइन को क्रॉस नहीं कर पाया, ठीक है। आप देख लो स्कॉटलैंड ऑस्ट्रेलिया वाले मैच में कितना इन्वेस्टमेंट, कितनी विनिंग आपके सामने है, और सेम चीज टी ट्वेंटी ब्लास्ट में आपके सामने है। इन दोनों ही मैच में जबरदस्त फैंटेसी टीम बनाया, लेकिन वही बात है एट द एंड अपनी लाइन को क्रॉस नहीं कर पाए, ठीक है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताना कि कल आपने फैंटेसी के फील्ड में कैसा परफॉर्म किया, क्योंकि आप जानते हो अपन उन लोगों में से है नहीं। अगर प्रॉफिट होगा तो आपको शेयर करूंगा, लॉस होगा तो हाइड करूंगा, ठीक है। प्रॉफिट होगा तो भी शेयर करूंगा, लॉस होगा तो भी आपको शेयर करूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तो मैंने आपको बता दिया मैच है नॉर्थहैम्पटनशायर और समरसेट के बीच, ध्यान रखना ये मैच भारतीय समय अनुसार रात ग्यारह बजे स्टार्ट होगा, तो आपने अपना अलार्म सेट करना है साढ़े दस बजे का। मैच खेला जाएगा नॉर्थहैम्पटन में, ठीक है। क्वार्टर फाइनल मैच नंबर तीन है, ये बात ध्यान रखना। सबसे पहले हम बात करते हैं हेड टू हेड मैच की। तो आप देखो नॉर्थहैम्पटनशायर की टीम ने समरसेट की टीम से अब तक खेले कुल पांच मैच, पांच में से दो मैच नॉर्थहैम्पटन ने विन किए, तीन मैच समरसेट ने विन किए, ठीक है। अब इन दोनों ही टीमों के बीच खेले गए पिछले पांच मैच के बेस पे ये मैच में हम फैंटेसी टीम नहीं बनाएंगे, क्योंकि इन दोनों ही टीमों के बीच जो पिछला टी ट्वेंटी मैच हुआ था वो होता है साल दो हज़ार बीस में, और अब चल रहा है साल दो हज़ार चौबीस। तो जिन खिलाड़ियों ने साल दो हज़ार बीस में क्रिकेट खेला होगा, जिन खिलाड़ियों ने साल दो हज़ार बीस में परफॉर्म किया होगा, इसका ये मतलब थोड़ी है कि साल दो हज़ार चौबीस में जब मैच होगा तो वो सब वापस से परफॉर्म करने वाले हैं। तो ये रीजन है कि आज इस मैच में इन दोनों टीमों के बीच खेले गए पिछले पांच मैच में कौन कौन से खिलाड़ी ने परफॉर्म किया, उसके बेस पे ये मैच में अपनी फैंटेसी टीम में खिलाड़ियों को नहीं लूंगा, बाकी आपकी मर्जी।
सबसे पहले आप जानो नॉर्थहैम्पटनशायर टीम की प्लेइंग इलेवन, यहीं पे आप अपना गेम विन कर सकते हो और यहीं पे अपना गेम हार जाएंगे, ठीक है। मैं देख रहा हूं बहुत सारे भाई लोगों ने फैंटेसी टीम में बोपारा को ले रखा है। आपको जान के हैरानी होगी कि बोपारा आज इस मैच में आपको खेलता हुआ दिखाई नहीं देगा। अब टॉस के बाद आपको पता तो चल जाएगा भाई बोपारा आज इस मैच में नहीं खेला, आप फैंटेसी टीम से बाहर तो कर दोगे, लेकिन पता है दिक्कत क्या होगी, 92% लोगों ने फैंटेसी टीम में बोपारा को ले रखा है, नहीं खेलेगा कंफ्यूजन हो जाएगी भाई अब फैंटेसी टीम में किसे लूं। 30% लोगों ने फैंटेसी टीम वाइस कप्तान बना रखा है। चलो एक बार ही मान लेता हूं बोपारा के प्लेस पर दूसरे प्लेयर को फैंटेसी टीम में सेट तो कर दोगे, लेकिन कंफ्यूज हो जाओगे अब फैंटेसी टीम में वाइस कप्तान किसे बनाऊं। अगर आपने पहले से प्रिपरेशन नहीं कर रखी होगी, लेकिन आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको पहले से प्रिपरेशन करने का मौका मिल गया और आपको ऐसे कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं, ठीक है। तो ध्यान से देखना, नॉर्थहैम्पटनशायर की टीम में रिकार्डो आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे विली के साथ, विली टीम का कप्तान है, ठीक है। बहुत सारे भाई ने मैथ्यू ब्रिट्सकी को भी टीम में ले रखा है, मैथ्यू ब्रिट्स को टीम में ले रखा है, लेकिन मैं आपको बता दूं अभी साउथ अफ्रीका है, ठीक है, साउथ अफ्रीका ये टीम श्रीलंका की टीम के साथ एक वनडे सीरीज खेल रही है, उसके बाद टेस्ट श्रृंखला खेलेगी। तो मेरे को नहीं लगता कि साउथ अफ्रीका टीम उसे इजाजत देगा कि भाई वो सीरीज छोड़ के बीच में जाके टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेल ले। नॉर्थहैम्पटनशायर टीम के कोच ने ये कहा है कि हम ये ट्राई कर रहे हैं कि वो दोस्तों मैच के बीच में, यानी एक मैच कल खत्म हुआ और एक मैच आठ तारीख को स्टार्ट होगा, तो बीच में जो टाइम फ्रेम है वहां से फ्लाइट पकड़ के आए, ये मैच खेले, वापस से जाके अपने साउथ अफ्रीका में मैच खेल ले। लेकिन वो ये सबको डिपेंड करता है क्रिकेट साउथ अफ्रीका पे, क्या क्रिकेट साउथ अफ्रीका उनको परमिशन देता है। मेरे को नहीं लगता कि परमिशन मिलेगी। तो इस मैच में फिली आपको ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं, विली ओपन करेगा, दोनों ओपनिंग बल्लेबाज आपके लेफ्ट हैंड है। नंबर तीन पे सैफ खेलेगा, कोई दिक्कत आपको है नहीं। अगर साउथ अफ्रीका क्रिकेट बोर्ड ने परमिशन दी तो मैं आपको बता दूंगा टॉस के बाद, और फिर मैथ्यू ओपन करेगा तो विली वापस से बल्लेबाजी करने चार पे आएगा। अब आपको नंबर चार पे खेलते नजर आ सकता है बार्टलेट, नंबर पांच पे एस्टन एगर। एस्टन एगर को उनतीस परसेंट लोग ही फैंटेसी टीम में ले रहे हैं, लेकिन एस्टन एगर मेरे को लगता है इस मैच अपनी जबरदस्त परफॉर्मेंस आप सबको चौंका सकता है। फिर मैकमैनस है जो कि कीपर बल्लेबाज है, टीम के राइट हैंड बल्लेबाज है। तो इस टीम में आप देखिए अगर आप टॉप पांच बल्लेबाजों की बात करेंगे, पांच में से चार तो आपके लेफ्ट हैंड है, ठीक है। फिर गैस मिलर आपको खेलते नजर आएंगे, ब्रॉड आपको खेलते नजर आएंगे। ब्रॉड का ध्यान रखना, जर्मनी का प्लेयर है। अगर इस मैच में नॉर्थहैम्पटनशायर की टीम को अच्छा परफॉर्म करना है तो मेरे को लगता है इसको बल्लेबाज में मौका मिलना चाहिए, इसको गेंदबाज से मौका मिलना चाहिए, क्योंकि अब तक साल 2024 में इस खिलाड़ी ने सिर्फ तीन मैच खेले हैं नॉर्थहैम्पटनशायर टीम के लिए। तीन मैच में ना तो बल्लेबाजी का मौका मिला है ना गेंदबाज ज्यादा मौका मिला। अगर इस मैच में इनको चांस देता है, जैसा चांस विली को मिलता है सेम टू सेम ऐसे चांस ब्रॉड को मिल गया तो जबरदस्त परफॉर्म ये करने वाला है। तो मेगा लीग की टीम में ट्राई करना है। सैंडरसन राइट आर्म तेज गेंदबाज है और इसके बाद ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज आपको नजर आएगा। जैक वाइट राइट आर्म तेज गेंदबाज है। तो इन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ इस मैच में उतर सकता है आपकी नॉर्थहैम्पटनशायर की टीम।
अब इनकी टीम की ओर से देखो कौन से गेंदबाजों को अपने फैंटेसी टीम में लेना है। सबसे पहले विली की बात करते हैं तो विली ने पिछले 10 मैच में 12 बल्लेबाजों का आउट किया, समरसेट के साथ खेले 7 मैच में 3 बल्लेबाज आउट किए और इस वेन्यू पे 56 मैच में 43 बल्लेबाजों का आउट किया, ठीक है। यानी गेंदबाजी ठीक है, ज्यादा जबरदस्त भी नहीं है, लेकिन आप जान रहे हो विली इस मैच में ओपन कर सकता है तो बल्लेबाज में कंट्रीब्यूट करने के चांस इंक्रीज होंगे, तो विली आपकी फैंटेसी टीम में मेरे हिसाब से मैच में होना चाहिए। सैंडरसन की बात करें तो पिछले 10 मैच में 14 बल्लेबाजों का आउट किया, समरसेट के पिछले 2 मैच में 4 बल्लेबाजों का आउट कर लिया और इस वेन्यू के ऊपर उनतालीस मैच में बावन बल्लेबाजों का आउट किया। तो ये नॉर्थहैम्पटनशायर टीम का विकेट टेकिंग गेंदबाज है, मेरे हिसाब से आपको इस गेंदबाज को भी फैंटेसी टीम में लेना चाहिए। अब ये विकेट टेकिंग गेंदबाज है तो एक छोटी सी दिक्कत यह है कि थोड़ा सा रन ज्यादा खर्च करता है, ठीक है। आप इकोनॉमी रेट अगर कंपैरिजन करोगे विली के साथ तो यहाँ ज्यादा है। अब यहाँ पे क्या है, ये विकेट टेकिंग गेंदबाज है तो रन तो खर्च करेगा। नंबर तीसरा गेंदबाज है जैक व्हाइट। जैक व्हाइट को 8.95% लोगों ने फैंटेसी टीम में रखा है, 8.95% लोगों ने फैंटेसी टीम में रखा है। लेकिन अगर आप कोई ऐसे लीग खेलें जहां पर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो काफी ज्यादा है तो आप अपनी फैंटेसी टीम में जैक व्हाइट को ले सकते हैं, ठीक है। खेले 3 मैच में 5 बल्लेबाजों का आउट किया है, समरसेट से मैच नहीं खेला, इस वन पे खेले गए एकमात्र मैच में एक बल्लेबाज का आउट किया था। यानी अभी नया नया आए क्रिकेट के अंदर और इतना ज्यादा लोग इनके बारे में जानते नहीं है, लेकिन परफॉर्मेंस इसने अच्छी की है, ठीक है। तो आप इसको अपनी मेगा लीग की फैंटेसी टीम से डिफरेंशियल प्लेयर ले सकते हो, ठीक है। नाम क्या है, जैक व्हाइट। उसके बाद आगे एस्टन आएगा, ठीक है। 10 मैच में इसने सिर्फ 6 बल्लेबाजों को आउट किया, समरसेट के 2 मैच में 3 बल्लेबाजों का आउट कर लिया और इस वन पे 3 मैच में एक बल्लेबाज का आउट किया। यानी अगर आप एस्टन एगार के एस्टन एगार की गेंदबाजी की बात करते हैं तो परफॉर्मेंस तो कोई खास है नहीं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि बल्लेबाजी किस क्रम पे करने वाला है, ठीक है। अगर आपने ध्यान से देखा हो तो आपको पता चल गया कि ये बल्लेबाजी नंबर 5 पे कर सकता है या नंबर 6 पे, 5 या 6 पे बल्लेबाजी करेगा। नॉर्थहैम्पटनशायर टीम की बल्लेबाजी कमजोर लग रही है तो बल्लेबाजी करने का मौका एस्टन को मिल सकता है और एस्टन को बल्लेबाजी का मौका मिला तो विली के जैसा बल्लेबाज में कुछ तो कॉन्ट्रीब्यूट कर ही देगा। तो इस तरह से आप ये मान के चले 25-30 फैंटेसी पॉइंट ये भी देगा। फ्रेडी की बात करें, ये भाई आपका है ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज। ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज एक तो एस्टन एगार हो गया, दूसरा फ्रेडी हो गया। फ्रेडी जो है इसको टीम कभी कभार इस्तेमाल करती है, इसको पार्ट टाइम गेंदबाज के तौर पर भी इस्तेमाल करती है, क्योंकि फ्रेडी स्पिन गेंदबाज तो है लेकिन फ्रेडी स्पिन गेंदबाजी करते थोड़ा महंगा साबित होता है, ठीक है। आप इनका इकोनॉमी रेट देखिए, पिछले 10 मैच में 10 बल्लेबाजों का आउट तो किया, लेकिन रन कितने खर्च करे, 10.6, हर ओवर में 10 रन लीक कर रहे हैं। अगर आप वेन्यू की बात करेंगे 19 मैच में 24 बल्लेबाजों का आउट किया, रन खर्चे की बात करें तो 9.39 रन पर ओवर खर्च किया, ठीक है। तो ये इनकी परफॉर्मेंस है। सैफ की बात करें तो ये भाई ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज पार्ट टाइम गेंदबाजी करता है, पिछले 10 मैच में 4 बल्लेबाजों को इसने आउट कर लिया। ये फ्राइडे के कंपैरिजन में इकोनॉमिकल गेंदबाजी करवाता है। समरसेट से खेले 2 मैच में किसी को आउट नहीं कर पाया, इस रन पे खेले 34 मैच में 4 बल्लेबाजों को आउट किया। तो इसका मतलब यह शायद हो सकता है सैफ जो है साल 2024 में गेंदबाजी करवा रहा है, लेकिन साल 2023 है उससे पहले ज्यादा गेंदबाजी करवाता नहीं था, तो ये बात भी हो सकती है, तो ये बात ध्यान रखना। साल 2024 में आप ये देख लो कि इनकी टीम के कप्तान कैसे अपने गेंदबाजों का इस्तेमाल करते हैं। नई बॉल की जिम्मेदारी विली और सैंडरसन को मिलने वाली है, जिनका साथ दे सकते हैं जैक वाइट, ठीक है। इन तीनों ही गेंदबाज ने पावर प्ले में अच्छी गेंदबाजी करके विकेट भी निकाले हैं। जैसे पावर प्ले खत्म हुआ, टीम अपने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के पास जाएगी। कौन कौन है? एगर हो गया, फ्रेडी हो गया और सैफ हो गया। इनकी टीम के ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को विकेट कब मिला है? इनकी टीम के ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को विकेट मिला है 12 से 16 ओवर के बीच में। तो क्या सीखने को मिला? अगर आज इस मैच में आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में इनकी टीम के ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों को लेना चाहते हैं और तीनों ही ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों को लेना चाहते हैं, तो सिंपल सी बात है, इनके विकेट चटकाने के चांस 12 से 16 ओवर के बीच में ज्यादा है। तो आपको ऐसे बल्लेबाज को फैंटेसी टीम में लेने से बचना चाहिए जो आपको लगता है समरसेट की ओर से आज इस मैच में 12 से 16 ओवर में बल्लेबाजी कर सकते हैं। 17 से 20 की बात करें तो आप ये जानना चाहोगे डेथ में गेंदबाजी कौन करवाता है, तो वह इनकी टीम के पास कुछ गिने चुने विकल्प हैं। एक विली का हो गया, एक सैंडरसन का हो गया। अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है तो मेरे हिसाब से अपनी फैंटेसी टीम में सैंडरसन को आपको जरूर रखना चाहिए, महंगा जरूर साबित हुआ है, लेकिन भाई 17 से 20 में गेंदबाजी करके विकेट भी निकालें, तो ये बात थोड़ी सी ध्यान रखना। अगर पहले नॉर्थहैम्पटनशायर टीम की गेंदबाजी करती तो आपको इस मैच में क्या करना है। अब जल्दी से आप समरसेट की टीम को देखो, ठीक है। इस मैच में ओपन करेगा बेंटन, साथ देगा विल स्मिथ। विल स्मिथ को बहुत ही कम लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं क्योंकि लोगों को लग रहा है विल स्मिथ ये मैच में खेलेगा नहीं। मैं आपको बता के चला हूं विल स्मिथ ये मैच में खेलेगा, और जिस तरह की इंफॉर्मेशन मैं आपको अपने वीडियो में शेयर कर रहा हूं ऐसे इंफॉर्मेशन कोई दूसरे वीडियो में आपको मिलेगी नहीं, क्योंकि आप दूसरों की वीडियो देखना वो लोग क्या करेंगे, हो सकता है बोपारा को वीसी बना के चल रहे हो, वो आपको बताएंगे बोपारा ये मैच खेल रहा हूं, लेकिन अपने पास जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है वो बेस्ट आपको देने की ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। नंबर 3 पे कैडमोर है, नंबर 4 पे अबेल है, नंबर 5 पे डिक्सन है, और नंबर 6 पे बात करें तो ये खिलाड़ी लीचेस्टर की टीम से आया है और ये खेल तो आपको समरसेट की टीम में नजर आएगा, ठीक है। ये ध्यान रखना, राइट हैंड बल्लेबाज से ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी करवाता है। 4% लोग ही फैंटेसी टीम में लेके चल रहे हैं, लेकिन इस मैच में जबरदस्त परफॉर्म करने वाला है। ग्रेगरी टीम के कप्तान है, बेन ग्रीन, बेन ग्रीन का भी देखेंगे, ओवरटन है, रेले फेंदे मरवे ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है, जैक बॉल की बात करें राइट आर्म तेज गेंदबाज है। आपने एक बात नोट की कि इनकी टीम के जो टॉप 6 बल्लेबाज हैं, टॉप 6 छोड़ो, टॉप 7, टॉप 8, जितने बल्लेबाज इनकी टीम के पास हैं सारे के सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं, और राइट हैंड बल्लेबाजों के सामने अपोनेंट टीम का कप्तान चाहे तो बड़े आराम से अपने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों को इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि राइट हैंड बल्लेबाजों के सामने एक अच्छा मैचअप ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी का बनता है। अपोनेंट टीम में ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज 3 है, एक एगर हो गया, फ्रेडी हो गया और पार्ट टाइम गेंदबाज सैफ गेंदबाजी करवा सकता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कितने राइट हैंड बल्लेबाज हैं, सामने से कौन से स्पिन गेंदबाज ज्यादा गेंदबाजी करवा सकते हैं। इनके गेंदबाजों को देखते हैं। ओवरटन ने पिछले 10 मैच में सिर्फ 9 बल्लेबाजों का आउट किया। नॉर्थहैम्पटनशायर टीम के 2 मैच में 3 बल्लेबाजों का आउट किया। इस टर्न पे खेले मात्र मैच में 2 बल्लेबाजों का आउट किया था। रिसेंटली दी हंड्रेड में खेलते हुए नजर आया था, इकोनॉमिकल गेंदबाजी करवाई थी, और आप जानते हैं कैसा गेंदबाज अगर पीछे तेज गेंदबाज को मदद मिलती है तो ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। अगर पीछे तेज गेंदबाज को मदद नहीं है तो ये उतना सफिशिएंट, उतना अच्छा ये परफॉर्म नहीं करता।
ग्रेगरी की बात करें, पिछले 10 मैच में पांच बल्लेबाजों का आउट किया है, अपोनेंट टीम के साथ खेले एकमात्र मैच में दो बल्लेबाज का आउट किया। इस वेन्यू पे टी ट्वेंटी मैच खेलना पेंडिंग है, लेकिन ग्रेगरी का आप जानते हैं टीम को जरूरत पड़ी तो बल्लेबाज में कंट्रीब्यूट कर सकता है। फिर जैक की बात करें तो जैक को देखो मात्र सत्रह परसेंट लोगों ने फैंटेसी टीम में लिया। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि पिछले दस मैच में तेरह बल्लेबाजों को आउट किया। ओवरटन ने पिछले 10 मैच में 9 बल्लेबाज का आउट किया, 78.99% लोग टीम में ले रहे हैं। जैक ने पिछले 10 मैच में 13 बल्लेबाजों का आउट किया, 17.1 17.1 लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं। अपोनेंट टीम से खेले 8 मैच में 9 बल्लेबाजों का आउट किया, ओवरटन ने दो मैच में तीन को आउट किया। इस वेन्यू पे खेले तीन मैच में पांच बल्लेबाजों को आउट किया। तो इन तीनों गेंदबाज को कंपैरिजन करने के बाद हम ये कह सकते हैं कि भाई सबसे बेहतर गेंदबाज से मैच में कोई निकल के आ रहा है तो वो जैक है। जैक के साथ बस ये प्रॉब्लम है थोड़ी सी महंगा ज्यादा साबित होता है, जिसके चलते मैच में कभी कभार चार ओवर गेंदबाजी करने को नहीं मिलता। अपन इनकी टीम का जो कप्तान हो इनको तीन ओवर गेंदबाजी करवाता है, ठीक है। ओवरटन के साथ ये है कि भाई ये गेंदबाजी तो इकोनॉमिकल करता है, लेकिन टीम का कप्तान इनको डेथ में इस्तेमाल नहीं करता। अभी आपको इस वीडियो में डिटेल सब जानने को मिलेगा। अगर आप बात करेंगे गोल्ड गोल्ड्सवर्ती की, तो देखो मैंने कहा था चार परसेंट के आसपास टीम में लोग ले रहे हैं, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि 10 मैच में पिछले 13 बल्लेबाजों का आउट किया, अपोनेंट टीम के तीन मैच में तीन बल्लेबाज का आउट कर लिया, इस वेन्यू पे खेले एकमात्र मैच में एक बल्लेबाज का आउट कर लिया, यानी विकेट टेकिंग गेंदबाज है, लेकिन कम लोग ही फैंटेसी टीम में ले रहे हैं क्योंकि लोग सोचे खेलेगा ही नहीं। फिर एलेवेंथ मरवे की बात करें तो आप देखो दस मैच में छह बल्लेबाजों का आउट किया, अपोनेंट टीम से खेले दो मैच में एक को भी आउट नहीं कर पाया और इस वेन्यू पे खेले गए एकमात्र टी ट्वेंटी मैच में विकेट नहीं मिला। उसके बाद बेन ग्रीन है, बेन ग्रीन ने पिछले 10 मैच में 15 बल्लेबाजों का आउट किया है, अपोनेंट टीम से खेले एक मैच में विकेट नहीं मिला, वेन्यू पे विकेट नहीं मिला। अब हमें यह देखना है कि इनकी टीम के गेंदबाज गेंदबाज से कब करते हैं और किससे गेम के कौन से फेस में विकेट मिलता है। सबसे पहले ओवरटन को देख लो। ओवरटन मैक्सिमम गेंदबाजी पावर प्ले में करवाने वाला है, पावर प्ले के बाद उसके गेंदबाजी करने के चांस कम है और साल दो हज़ार चौबीस टी ट्वेंटी ब्लास्ट में टीम ने सत्रह से बीस में तो इसका इस्तेमाल किया ही नहीं। अगर आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में ओवरटन को लेना चाहते हैं तो आपकी मंशा है कि इस मैच में अपोनेंट टीम के जो ओपनिंग बल्लेबाज हो सारे के सारे जल्दी आउट हो, क्योंकि वो जल्दी आउट होंगे तो ही विकेट मिलेगा, बाद में इसने गेंदबाजी करवानी नहीं है। फिर ग्रेगरी की बात करें तो टीम के कप्तान यहाँ पे सपोर्ट कर सकता है ओवरटन को और जैक थोड़ा सपोर्ट कर सकता है। अब इनकी टीम में सत्रह से बीस में गेंदबाजी कौन करवाता है? दो गेंदबाज है, एक कौन है? एक है जैक। अब जैक ने दस ओवर में 93 रन तो दिया, लेकिन पांच विकेट भी तो मिला है। दूसरा गेंदबाज कौन है? Ben Green. बेन ग्रीन ने 10 ओवर में 112 रन देके यहाँ पे आठ बल्लेबाजों का आउट किया। तो इनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है, तो आपको अपनी फैंटेसी टीम में कौन से गेंदबाजों को लेना चाहिए? एक जैक हो गया, दूसरा आपका कौन सा हो गया? बेन ग्रीन हो गया, ठीक है। इनकी टीम के जो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है वो गेम के मिडल फेस में गेंदबाजी करेंगे। एक बात आपने नोट करनी है कि दोनों टीम के जो स्पिन गेंदबाज है वो 12 से 16 ओवर के बीच में विकेट निकालते हैं, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो अब आपको पता चल गया कि इस मैच में कौन से गेंदबाजों को टीम में लेना है। बाकी आगे चल के इस मैच को लेकर कोई भी फर्दर अपडेट मेरे पास होगी सारी अपने telegram channel में आपको शेयर कर दूंगा। अगर आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो भाई बड़ा सिंपल सा है, फ्री में आप ज्वाइन कर सकते हो। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। telegram channel में क्या होगा, टॉस के बाद जो मेरी फाइनल फैंटेसी टीम होगी इसी मैच को लेके जो टीम के साथ मैं इस मैच में इन्वेस्टमेंट करूंगा। डिट्टो सेम टीम आज इस मैच की आपको अपने telegram channel में शेयर कर दूंगा। फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, कोई पैसा आपसे लिया नहीं जाता, तो आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हो। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। वेन्यू की बात करते हैं, गेंदबाज आपने देख लिया कौन विकेट टेकिंग है, कब ले रहा है, कैसे ले रहा है। वेन्यू की बात करते हैं तो इस वेन्यू के ऊपर खेले गए कुल इकहत्तर टी ट्वेंटी मैच, चौवालीस परसेंट मैच इसमें पहले बैटिंग वाली टीम ने विन किया, छियालीस बार चेस वाली टीम ने। तो ऐसा तो है नहीं कि पहले बैटिंग टीम को एडवांटेज चेस को, ऐसा कुछ नहीं है। अब एवरेज फर्स्ट इनिंग की बात करें 159 आपको इस वेन्यू पे देखने को मिलता है। एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर है 144, ठीक है। हाईएस्ट टोटल इस वेन्यू पे रहा है लीचेस्टर टीम का Northamptonshire के सामने दो सौ सत्ताईस रन, एक बल्लेबाज आउट हुआ था। लोवेस्ट है यहाँ पे 96 रन जब टीम ऑल आउट हुई थी वारविकशायर की। हाईएस्ट टारगेट जो चेस हुआ है वारविकशायर की टीम ने चेस किया था दो सौ तेरह, चार विकेट के नुकसान पे। सबसे कम टारगेट जो डिफेंड हुआ है वो है एक सौ दस रन, ठीक है। तो ये आपको डाटा मिल गया। अगर आप गेंदबाजी में बात करें तो इस वेन्यू पे खेले गए पिछले दस मैच में, पिछले दस मैच में तेज गेंदबाजों ने इकहत्तर बल्लेबाजों का आउट किया, स्पिन गेंदबाज ने सिर्फ चौंतीस बल्लेबाजों का आउट किया, यानी अड़सठ परसेंट विकेट चटकाए तेज गेंदबाजों ने और बत्तीस परसेंट विकेट चटकाए स्पिन गेंदबाजों ने। तो इस वेन्यू के ऊपर तेज गेंदबाजों की अच्छी परफॉर्मेंस करने के चांस ज्यादा है कंपेयर में स्पिन गेंदबाजों के। बाकी इस वेन्यू पे साल दो हजार चौबीस टी ट्वेंटी ब्लास्ट में खेले गए पिछले सात मैच का स्कोर कार्ड आप वीडियो पोस्ट करके देख सकते हो, ठीक है, जो पिछले सात इस मैच में हुए। अगर मैं सिर्फ साल दो हजार चौबीस की बात करूं तो जो बात निकल के सामने आई वो ये है कि पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का एवरेज स्कोर इस वेन्यू इस वेन्यू के ऊपर साल दो हजार चौबीस है एक सौ सतहत्तर। अगर आपको मैच विन करना है तो पहले बल्लेबाजी करके कुछ भी नहीं, कम से कम एक सत्तर का टारगेट सेट करना है। अगर आप टारगेट सेट करते हैं तो आपके मैच विन करने के चांस इंक्रीज होते हैं। इतना टारगेट कोई टीम पहले बल्लेबाजी करके सेट नहीं करती तो उसके टीम को फिर मशक्कत करनी पड़ सकती है, ठीक है। बाकी आप वीडियो को पोस्ट करके इस वेन्यू पे खेल के पिछले सात मैचेस के स्कोर कार्ड देख सकते हैं। अब बल्लेबाजों की बात करेंगे, विली 97% लोग फैंटेसी टीम में ऑलरेडी लेके बैठे हैं। गेंदबाज में विकेट आप मान के चलो कम से कम एक विकेट निकाल सकता है और बल्लेबाज में भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो आप इसे तो फैंटेसी टीम में फिक्स कर दो। रिकार्डो की बात करें तो पिछले दस मैच में सिर्फ दो सौ उनतीस रन मारे, बाईस पॉइंट नौ जीरो की औसत है। वेन्यू की बात करें पच्चीस मैच में जैसे सत्ताईस रन, छब्बीस पॉइंट एक दो की औसत है, तो परफॉर्मेंस कोई खास है नहीं। फिलहाल मैं रिकार्डो को साइड कर रहा हूं। नंबर तीन पे आ गया सैफ, और सैफ का मैंने आपको बताया था भाई गेंदबाज में आपको कंट्रीब्यूट कर रहा है, ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी करवा सकता है। सामने वाली टीम में तो सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं, तो सैफ मेरे हिसाब से फैंटेसी टीम में एक बेहतर चॉइस आपकी बन सकता है। तिहत्तर परसेंट लोगों ने टीम में लिया है। पिछले दस मैच में दो सौ अट्ठाईस रन है, बत्तीस की बैटिंग औसत है, ठीक है। समरसेट से दो मैच में उनतालीस रन किए हैं, वेन्यू पे चौंतीस मैच में छह सौ छह रन है, पच्चीस की औसत है, तो ये तो ठीक है, लेकिन साथ में पार्ट टाइम गेंदबाजी करवा रहा है, तो टॉप तीन में से आप इन दो बल्लेबाज को ले सकते हैं, एक सैफ हो गया, एक दूसरा आपका विली हो गया। आगे चलते हैं, बार्टलेट आ गया, तो इसकी परफॉर्मेंस कोई खास है नहीं, मैं इसको फैंटेसी टीम से अवॉइड कर रहा हूँ। मैकमैनस की बात करें तो विकेट कीपर बल्लेबाज भाई आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में बेंटेन को ले रहे हो और मैकमैनस ने ऐसा कोई खास परफॉर्म करके तो दिया नहीं कि आप इसके बारे में ज्यादा सोचेंगे। बाकी स्टैट्स आपके सामने।
एसन एगर की बात करें तो भाई 10 मैच में इकहत्तर रन मारे हैं, 17 की औसत है। और समरसेट के सामने दो मैच में 33 मारे, इस वेन्यू पे तीन मैच में सैंतीस मारे, अठारह पॉइंट पांच जीरो की औसत है इस वेन्यू के ऊपर। अगर के साथ एक अच्छी बात यह कि स्ट्राइक रेट इनका हेल्दी मेंटेन रहा है, ठीक है, 142, 150, 160.86। तो ये भी वही खिलाड़ी जो बैट बॉल दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो इनकी टीम की ओर से तीन प्लेयर आपके फिक्स हो सके हैं, एक एगर हो गया, दूसरा आपका फिक्स हो गया ये विली, और तीसरा आपका हो गया सैफ। अपोनेंट टीम के पास चलते हैं, टॉम बेंटन 10 मैच में दो सैंतालीस रन, चौबीस के बल्लेबाज से औसत एक सौ इक्यावन का स्ट्राइक रेट। Will Smith 10 match में दो सैंतालीस रन, चौबीस पॉइंट सात जीरो स्ट्राइक रेट अभी अवेलेबल है नहीं। अपोनेंट टीम से खेले एकमात्र मैच में एक रन मारा। टॉम कैडमोर की बात करेंगे, 10 मैच में एक सौ अट्ठावन, अपोनेंट टीम के सामने 10 मैच में दो सौ बहत्तर, इस वेन्यू पे 5 मैच में सत्तावन, यानी वेन्यू पे अच्छा नहीं खेलता। एक चीज जो कॉमन है तीनों खिलाड़ियों के बारे में क्या कॉमन है कि तीनों खिलाड़ी एक ही शैली के हैं, यानी ये तीनों खिलाड़ी पावर हिटिंग करते हैं, तीनों खिलाड़ी टिक के बल्लेबाजी करेगा नहीं। इनका तो ये है भाई आई तो आई, मतलब बनी तो बनी, नहीं तो अब्दुल गनी, ठीक है। लेसी देसी ये काम रखते हैं, दो धारी तलवार है, चल के वेल एंड गुड है, अदरवाइज दिक्कत हो सकती है। और मैं आपको बता दूं विल स्मिथ तो एक ऐसा बल्लेबाज है जो अपने मैक्सिमम जो रन है वो बाउंड्री में स्कोर करता है। आई थिंक इसने साल दो हज़ार चौबीस टी ट्वेंटी ब्लास्ट में दो सौ चालीस या 230 कितना भी रन मारा है, लेकिन उसमें 200 रन तो बाउंड्री से मारा है, यानी विल स्मिथ ने 80% रन साल दो हज़ार चौबीस टी ट्वेंटी ब्लास्ट में बाउंड्री से मारे हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं तीनों ही कितने रिस्की प्लेयर हैं। चल गए तो समरसेट की टीम 200 पार भी कर सकती है और नहीं चले तो समरसेट की टीम को 150 रन बनाना भी मुश्किल हो सकता है, ठीक है। तो जो भाई मेरे मेगा लीग खेल रहे हैं आज इस मैच के अंदर, इन तीनों को फैंटेसी टीम में ले सकते हैं, इन तीनों को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान एक बार कर सकते हैं मेगा लीग में। अगर ये चल गए आप वन साइड विन करोगे। एक टीम आप बना सकते हो Northamptonshire टीम के खिलाड़ियों को टीम में लेना, उनकी टीम के उन गेंदबाज को फैंटेसी टीम में कप्तान में कप्तान कर देना जो पावर प्ले में गेंदबाजी करते हैं, और इनको फैंटेसी टीम से बाहर कर देना। ये फ्लॉप हुए, वहां पे उनके गेंदबाज चले तो वहां भी आप मेगा लीग में अच्छा कर सकते हो। तो मेगा लीग में ऐसे करके दो फैंटेसी टीम बनाओगे तो निश्चित तौर पर आज इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। आगे चलते हैं, टॉम एबेल की बात की जाए, पिछले 10 मैच में एक सौ छियासठ है, हालांकि कुछ एक मैचेस में बल्लेबाजी का मौका नहीं मिला। अब ये चार पे खेल रहा है और जिस तरह की बल्लेबाजी आप इनकी टॉप तीन में देखिए तो सारे के सारे हाई रिस्क के प्लेयर हैं, बड़े शॉट खेलते हैं, कम बॉल में ज्यादा स्कोर करते हैं, तो मेरे को लगता है एबेल को तो बल्लेबाजी करने का मौका मिल जाएगा। तो फिलहाल टॉस से पहले एबेल को टीम में लेकर चल रहा हूं। अगर आप इस मैच में रिस्क लेने को तैयार है, ठीक है, मैंने वीडियो के स्टार्ट में कहा था आपको ऐसे खिलाड़ियों के बारे में बताऊंगा, 10% से कम लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं, लेकिन आप रिस्क लेने को तैयार हैं तो फिर भाई आप फैंटेसी के फील्ड में अच्छा कर सकते हैं। उसी कड़ी में एक बल्लेबाज का नाम है सिन डिक्सन, ठीक है। अगर आपने आज इस मैच में इनकी टीम के टॉप तीन में से किन्हीं दो को फैंटेसी टीम में बाहर कर रखा है तो आप इस खिलाड़ी सीन को ले सकते हैं। सात पॉइंट एक पांच परसेंट लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं, ये mega league mini mega league में जा सकता है। दस मैच में एक सौ अट्ठावन रन इकतीस की औसत है, दो मैच में अपोनेंट टीम के सामने इक्यानवे रन इक्यानवे की औसत है। इस वेन्यू पे खेले एकमात्र मैच में चालीस रन मारा था, यानी समरसेट की बैटिंग कोलैप्स करते तो ये जबरदस्त बल्लेबाजी करता आपको नजर आएगा। एक और प्लेयर जो आपको अंडर टेन में नजर आ रहा है वो है गोल्ड्सवर्ती चार पॉइंट आठ पाँच आठ पाँच परसेंट लोगों ने फैंटेसी टीम में लिया। अब देखो गेंदबाजी आपने इसकी देखी थी, बल्लेबाजी देखो पिछले दस मैच में एक सौ इकहत्तर अट्ठाईस पॉइंट पांच जीरो की औसत है। अपोनेंट टीम के सामने बल्ला चला नहीं है, ठीक है, मतलब मौका बल्लेबाजी का नहीं मिला। तीन मैच में बारह बल्लेबाजी का मौका ज्यादा मिला नहीं, दो सौ चालीस का स्ट्राइक रेट है। अगर आप बात करेंगे वेन्यू पे तो एक बार बल्लेबाजी मिली, चार रन मारे, चार सौ का स्ट्राइक रेट है। बल्लेबाजी का मौका ज्यादा मिला नहीं अपोनेंट टीम से वेन्यू और इस वेन्यू के ऊपर, अदरवाइज ये बल्लेबाजी अच्छी खासी कर लेता है और रिसेंटली लिस्टेड मैचेस में तो जबरदस्त इसने परफॉर्म किया ही है। तो अब आपने क्या करना है, आपने मेरे को तीन ऐसे प्लेयरों के नाम बताने हैं जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। भाई दस परसेंट कम, दस परसेंट से कम लोगों ने फैंटेसी टीम में लिया और इस मैच में परफॉर्म कर सकते हैं। तीनों प्लेयर के नाम आप कमेंट करके मेरे को बताइएगा और साथ में बहुत ही अच्छा होगा अगर आप कमेंट करके ये भी बता देंगे कि उनके पीछे रीजन क्या, ठीक है। तो आपने वीडियो ध्यान से देखा तो आपको हर एक प्लेयर के बारे में पता चल गया। अब अपन बात करते हैं अपने फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो भाई एक बात ध्यान रखना, जितना बेस्ट पॉसिबल मेरे से हो सकता था मैंने अपना इस वीडियो में दिया, जितने बेहतर तरीके से आपको समझा सकता था आपको समझाया। अब आपका काम क्या है कि वीडियो को ध्यान से पूरा देखना, साथ में वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो पे लाइक जरूर करना, लाइक करोगे आपका प्यार और सपोर्ट मिलेगा, अच्छा लगता है। और साथ में इस वीडियो को अपने फैंटेसी खेलने वाले दोस्तों को जरूर शेयर कर देना ताकि आपके दोस्त भी आज इस वीडियो में शेयर की इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करते हुए अपने बेहतर से बेहतर टीम बना फैंटेसी के फील्ड में अच्छा खासा परफॉर्म कर पाए, ठीक है। अब आप देखो मेरी फाइनल फैंटेसी टीम, कीपर बल्लेबाज बेंटन मेरे पास है। चॉइस मैंने आपको क्या दी कि आज इस मैच में रिस्क लेने को तैयार है तो बल्लेबाज सेन डिक्सन को आप ले सकते हो, ठीक है। ये ध्यान रखना बैटिंग में, कीपर तो फिलहाल बेंटन है, मेरे को इसके अलावा कोई लग भी नहीं रहा। बैटिंग की बात करें, एबेल हो गया, सैफ हो गया, विल स्मिथ हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे एबेल सैफ कंफर्म है, विल स्मिथ और प्लस में भाई ओवरटन, इन दोनों में आपने कोई एक चूज करना है। मैं पहले के लिए करके चल रहा हूं, विल स्मिथ ओवरटन, इन दोनों में कोई एक आपने चूज करना है। ओवरटन को सब्स्टिट्यूट प्लेयर में मैंने इसलिए रखा और एक ही प्लेयर में सब्स्टिट्यूट है क्योंकि मेरे को टॉस बाद सिर्फ ये डिसाइड करना है कि इस मैच में विल स्मिथ लूं ओवरटन लूं, बस इतना, ठीक है। ऑलराउंडर की बात करें, विली कंफर्म रहेगा, बेन ग्रीन कंफर्म है, ग्रेगरी कंफर्म है अगर कंफर्म है, और गोल्ड्सवर्थ भी कंफर्म है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो, मेरी फैंटेसी टीम में बोपारा नहीं, क्योंकि मेरे को पता है बोपारा ये मैच खेल नहीं रहा। मेरी फैंटेसी टीम में मैथ्यू ब्रिट्स नहीं है क्योंकि मेरे को पता है वो इस मैच में नहीं खेल रहा, ठीक है। अब मैं अगर उन दोनों को फैंटेसी टीम में लेता तो उन दोनों में किसी को कप्तान वाइस कप्तान भी करना पड़ता, तो मैं पहले से प्रिपेयर हूँ, वो दोनों इस मैच में नहीं खेलेंगे, पहले से प्रिपरेशन कर ली कि इस मैच में कौन से खिलाड़ी को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान ट्राई करना है। तो विली हो गया, गोल्ड्सवर्थ हो गया, ये दोनों मेरी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान है। चॉइस की बात करें तो जैसे टॉस वाले लोगों को पता चलेगा बोपारा नहीं खेल रहा, ब्रिट्स नहीं खेल रहा, तो फिर लोग हो सकता है मे बी इस मैच में बेंटन को फैंटेसी टीम में वीसी करके आए, तो ये एक हो सकता है, ठीक है। और गोल्ड्सवर्थ को वाइस कप्तान करना इस मैच में एक रिस्की भरा फैसला भी हो सकता है क्योंकि इसने परफॉर्म तो रिसेंट टाइम में किया है, लेकिन अब ये डिपेंड करता है ग्रेगरी पे कि इस मैच में वो इसका कैसे इस्तेमाल करता है। अगर सही से इस्तेमाल करेगा तो इसके परफॉर्मेंस करने के चांस भाई मेरे को लग रहे हैं।
सैंडरसन गेंदबाजी में और जैक गेंदबाजी में, ठीक है। तो मेरी फैंटेसी टीम में कुछ डिफरेंशियल प्लेयरों के नाम आपको गिना दूं, जैक हो गया, गोल्ड्सवर्थी हो गया, एसन एगार हो गया, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे प्लेयर हैं और साथ में विल स्मिथ को भी कम ही लोगों ने टीम में ले रखा। तो ये मेरे को आज इस मैच में इस टीम के अंदर कुछ डिफरेंशियल प्लेयर होने वाले हैं। तो उससे पहले कप्तान विली है, वाइस कप्तान गोल्ड्सवर्थी है, चॉइस मैंने आपको बता दी, बेंटन की चॉइस है। और बाकी जो टीम पहले गेंदबाजी करे आप उसके तेज गेंदबाजों को भी फैंटेसी टीम में वीसी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि मे भी हो सकता है बाद में गेंदबाजी करते हैं एकदम से उनको विकेट मिल जाए, ठीक है। तो ये फैंटेसी टीम बनके मेरा तैयार है। अगर मेरी फैंटेसी टीम में कोई भी चेंज होगा तो भाई सारी अपडेट आपको telegram channel में टॉस बाद मैं शेयर कर दूंगा। ज्वाइन नहीं करा तो आप ज्वाइन कर लो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो बस भाई फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ सबको वीडियो पसंद आया, सबने इस वीडियो पर लाइक किया होगा। तो आप सबके साथ वापस एक बार फिर मुलाकात होगी किसी एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप सारे भाई लोग अपना ध्यान रखो और अपना प्यार और सपोर्ट भी मेरे साथ बनाए रखो।